विदान सबाक्षेतर रामपूर के अंतरगत आने वाली ग्राम पंचायत के गाउं नंती टीकर आज भी सरक सुविधा से वंचित है यहाँ परलग भग 5-600 के करीब लोग अपना जीवन बरस करते हैं लेकिन सरक सुविधा से वंचित होने के कारण आज भी उन्हें बारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है यहाँ के स्थानियों लोगों का कहना है कि चुनाओ के दौरान इस शेतर का दौरा नेता लोग करते हैं लेकिन उसके बात यहाँ पर किस तरह के लोग परिशानियों से जूच रहे है इससे देखने वाला कोई नहीं है स्थानियों लोगों ने रामपूर के विधायक को लेकर कहा कि 15 साल से वे लगता रामपूर के विधायक रहे है लेकिन उन्होंने सरक्ट बनाना तो यहां के लिए दूर की बात है स्पैन तक नहीं लगा पाए है उन्होंने बताए कि जब चुनाओ नजदिक आते है और जन संपर्क अभियान चलता है उसी दौरान यहां पर कई नेता लोग पहुंचते हैं वादे करते हैं काम करने के लिए लेकिन उन्हें पूरा नहीं कर पाते हैं उनका कहना है कि यहां के लोगों को सिर्फ वोट देने के लिए वोट बैंक समझते हैं मुल्बुत सुविधाइं देने के लिए कोई भी आगे नहीं आ रहा है उन्होंने कहा की यह देखिए यह हमारा गाउनन्ती यहाँ पर आजकल सेव का सीजन चला है पर रोल यहाँ पर अभी तक नहीं पहुँचा है प्रशाशन बिल्कुल भी कारे नहीं कर रहा है यह देखिए यहाँ पर यहाँ से लगवग सारे इलाके में सेव ही सेव है पर यहाँ अभी तक प्रशाशन का कोई भी कारे नहीं हुआ है इसे जानते हम यहाँ पर भीट में घोने पाते हैं से बिंदीक हड़े कुछ निकरी नेजन तैंम की पूछता नहीं है वोण समितन तूछते हैं कोली बाद में कोई ने देखते हमारे को हम यह एतनी दिकत होती है कि फेन के लिए लेक्षिन टाइम के को इंसान सम्झते नहीं सिर्फ लेक्षिन तैम इने को पतला कर टो अगे पिछे को देखता श्री टान हां कुछा था एभ si करेंगे हम लोग को भी लगता करेंगे यह लगा सकते हमारे को बाकि दूर की बाद रोड़ की दूर की बास पैन के लिए इतने परशान थे वह पर सब्सायन लगेगी लगेगी नहीं लगी तो नहीं लगी